Welcome to our channel Astro with Manoj. आप सभी व्यूअर्स को नए साल की शुभकामनाएँ। नया साल 2024 आप सबको के लिए खुशियों भरा हो, यही हम कामना करते हैं। आज हम बताएंगे कि धनु लगन के लिए 2024 क्या लेकर आया है। ये राशिफल आपके लगन पर आधारित है। आज हम धनु लगन के लिए शिक्षा, कैरियर, स्वास्थ्य, व्यापार और वैवाहिक जीवन के बारे में उनके बताएंगे। धनु लगन में बृहस्पति आपके पंचम भाव में गोचर करेंगे और मई के महीने में वो आपके षष्ठ भाव में गोचर कर जाएंगे। राहु सारा वर्ष आपके चतुर्थ भाव में गोचर करेंगे और केतु आपके दशम भाव में गोचर करेंगे। शनि आपके तृतीय भाव में गोचर करेंगे और जुलाई के महीने के बाद वो आपके द्वितीय भाव में गोचर करेंगे। पंचम भाव में बृहस्पति के गोचर से आपकी शिक्षा में सुधार होगा, आपको संतान पक्ष से राहत महसूस होगी। अगर आप किसी नए रिलेशन की तलाश में हैं तो वो भी आपकी पूरी होगी। अगर आप फैमिली प्लानिंग की सोच रहे हैं तो उसमें आपको कामयाबी मिलेगी। मई के महीने में बृहस्पति जब षष्ठ भाव में गोचर कर जाएंगे, षष्ठ भाव जो कि एक त्रिक भाव है, धनु लगन के लिए रोग ऋण शत्रु का घर एक्टिवेट हो जाएगा, तो आपको कोई ना कोई रोग परेशान जरूर करेगा। आपको किसी को ऋण नहीं देना चाहिए, ना ही ऋण लेना चाहिए। शत्रु आपके खिलाफ कोई ना कोई चाल चलते रहेंगे। हाँ, यदि आप फौरन जाने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आप उसमें कामयाब रहेंगे। आपके वीसा संबंधी कार्य बन जाएगा क्योंकि बृहस्पति की दृष्टि आपके ट्वेल्थ हाउस पर है। राहु सारा साल आपके चतुर्थ भाव में गोचर करेंगे। चतुर्थ भाव एक सुख स्थान है। राहु आपको सुख सुविधा के सभी साधन उपलब्ध करवा सकते हैं। अगर आपकी कुंडली में राहु अच्छी पोजीशन में है तो केतु इसी तरह सारा साल आपके दशम भाव में गोचर करेंगे। केतु के गोचर से जातक अपनी नौकरी में बदलाव की जरूर सोचेगा, उसका स्थान परिवर्तन भी हो सकता है क्योंकि राहु और केतु को कुंडली में शुभ ग्रह की संज्ञा मिली हुई है। केतु को डिटैच के ग्रह के रूप में भी देखा जाता है।
आपके खर्चों में भी बढ़ोतरी हो जाएगी। शनि सारा साल आपके तृतीय भाव में गोचर करेंगे और तृतीय भाव में शनि जुलाई तक रहेंगे और उसके बाद शनि आपके सेकंड हाउस में चले जाएंगे। शनि तृतीय भाव में हमेशा ही जातक को अच्छे फल देंगे। अगर आप सोशल मीडिया के क्षेत्र में काम करते हैं तो आपको उसमें फ़ायदा मिलेगा। आपके पराक्रम में भी वृद्धि होगी, क्योंकि थर्ड हाउस पराक्रम का भाव है। शनि की दृष्टि नवम भाव पर पड़ने से आपके पिता की सेहत को नुकसान हो सकता है और आपके रिलेशन भी पिता के साथ बिगड़ सकते हैं। लेकिन जुलाई के बाद शनिदेव जब वक्री होकर आपके द्वितीय भाव में आ जाएंगे तो आपके बैंक बैलेंस में वृद्धि होगी। परिवार के साथ आप अच्छा समय भी बिताएंगे। आपको अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना होगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो please share, like and subscribe our channel. Thank you for watching.